This news is sponsored by Head Neck Hospital, opposite Medical College, Hamirpur.
आखिरकार पूर्व सांसद और हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला के पिता अजय चौटाला को शिक्षक भर्ती घोटाले के सिलसिले में 10 साल की कैद की सजा पूरी करने के बाद तिहाड़ जेल से रिहा कर दिया गया। दरअसल अजय चौटाला को सीबीआई के एक मामले में कोर्ट द्वारा दोषी करार दिए जाने के बाद उन्हें 10 साल की कैद की सजा सुनाई गई थी, जिसके बाद वो 16 जनवरी 2013 से जेल में थे। सजा की अवधि के दौरान उन्होंने कुल दो साल, सात महीने और 24 दिनों की छूट अर्जित की। जेल के अधिकारी के मुताबिक वे 14 मई 2021 से आपातकालीन पैरोल पर थे। तिहाड़ जेल में उन्होंने जुर्माने की राशि जमा की, जिसके बाद उन्हें औपचारिक तौर पर रिहा कर दिया गया। गौरतलब है कि हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला के बड़े बेटे अजय चौटाला और तिरपन अन्य को 3206 जूनियर बेसिक शिक्षकों की वर्ष 2000 में अवैध भर्ती के मामले में दोषी करार दिया गया था। एक विशेष सीबीआई अदालत ने जनवरी 2013 में इस मामले में सजा सुनाई थी। ओम प्रकाश चौटाला को पिछले साल तिहाड़ जेल से रिहा किया गया था, जिसके बाद जनवरी 2013 में जब अजय चौटाला और ओम प्रकाश चौटाला को सजा हुई तो दोनों एक ही पार्टी इनेलो में थे। प्रदेश में कांग्रेस की सरकार थी और भाजपा अपना आधार तलाश रही थी, लेकिन अब 9 साल बाद हरियाणा की राजनीति बदल चुकी है। 2014 में कांग्रेस के हाथ से सत्ता चली गई और पूर्ण बहुमत के साथ मोदी लहर में बीजेपी ने पहली बार अपने दम पर हरियाणा में सरकार बनाई। 2019 विधानसभा चुनाव से पहले इनेलो और बसपा गठबंधन की वजह से प्रदेश में इनेलो कार्यकर्ताओं में गठबंधन की सरकार बनने की उम्मीद जगी, लेकिन चुनाव से पहले इनेलो अलग हो गई और अजय चौटाला के बेटे दुष्यंत चौटाला ने इनेलो से निकाले जाने के बाद जननायक जनता पार्टी का गठन किया। इस चुनाव में इनेलो की मात्र एक सीट ही आई और नई पार्टी जजपा ने प्रदेश में 10 सीटों पर जीत दर्ज की। 2019 में भाजपा बहुमत के आंकड़े को नहीं छू सकी और प्रदेश में जजपा के सहयोग से सरकार बनी और अजय चौटाला के बेटे दुष्यंत चौटाला प्रदेश के उप मुख्यमंत्री बने। कहा जाता है कि विवाद होने पर यह घोटाला उजागर हुआ था और ऐसे में जेबीटी घोटाला उजागर करने में तत्कालीन प्राथमिक शिक्षा निदेशक संजीव कुमार ने अहम भूमिका निभाई थी। उसने इस मामले की जांच के संबंध में पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट में याचिका दायर की थी। हाईकोर्ट के आदेश के बाद सीबीआई ने वर्ष 2003 में घोटाले की जांच की शुरुआत की। खास बात यह है कि सीबीआई ने इस मामले में संजीव कुमार को भी आरोपी बना लिया। ऐसे में सीबीआई ने उन्हें भी घोटाले में दोषी माना। सीबीआई ने वर्ष 2008 में आरोपियों के खिलाफ कोर्ट में आरोप पत्र पेश किया, जिसके मुताबिक वर्ष दो हज़ार उन्नीस निन्यानवे से 2000 में हरियाणा के 18 जिलों में 3206 जीबीटी शिक्षकों की भर्ती करने के दौरान मानदंडों को ताक पर रखकर मनचाहे अभ्यर्थियों को नौकरी दी गई थी। फ़िलहाल हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री की रिहाई के बाद जजपा कार्यकर्ताओं में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है। वहीं हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने अपने पिता की रिहाई पर खुशी जताते हुए एक फ़ोटो शेयर की। उन्होंने लिखा कि एक परिवार और एक पार्टी के तौर पर आज हमारे लिए 9 साल 25 दिन के बुरे सपने का अंत हो गया। आपकी निरंतर उपस्थिति हमारे लिए बहुत आवश्यक और आशीर्वाद होगा। आप हमारे हीरो हैं। आपको घर वापस पाकर हम बहुत खुश हैं।
Himachal Head Neck Hospital, making life beautiful. यहाँ आपको एक छत के नीचे मिलेंगी कई सुविधाएं, जैसे ईएनटी क्लिनिक, डेंटल क्लिनिक। इसके अलावा यहाँ होती है सिर, गला और फेशियल रिकंस्ट्रक्टिव सर्जरी और सभी का उपचार मुनासिब दाम में किया जाता है। साथ ही हिम केयर और आयुष्मान कार्ड भी मान्य है, ताकि आपको मिले बेहतर इलाज और आप जिए बेहतर जिंदगी। हमारा पता है Himachal Head Neck Centre at Doctor A S Thakur Memorial Multi Speciality Hospital, near Nadaun Chowk, Hamirpur.